हिसनों क कंद्र हस्तरिका 파ट 125 अब हम नेत्रों के बारे में जानने जाने कि नेत्र क्या होते कितने प्रकार क्यों प्रख करने तो दो आंकहें हमें सभी में do आंकहें ही होती उसके लाफ आंकätzen रेलेटर्टड चीजων इसकी बात करते हैं, अगर नेतर काले हो तो बहुत बढ़िया, बहुत सुन्दर, धन धाने से परिपोर्ण इंसान, पहली कंडिशन, मतला बहुत बढ़िया, काले नैन, बहुत अच्छे नैन माने जाते हैं, पीले हैं, अगर आखों का रंग थोड़ा सा पीला पाने तो माता जहाज है सकते हैं हमानी ठोड़ा क्या उता है मित्रधी होते हैं मित्रधिक ने त्रण करने की छमता होती है दैर्यों से अगर बात करूव मैं भूरे नहें थोड़े से चालाह हो सकते हैं थोड़े से मतलब काम मौका परस्त हो सकते हैं यात्रा काफी करते हैं ऐसे लोग और भुजन बहुत अच्छा बहुत स्रोकिन होते हैं तीखे नहीं तो एक दम से तीखे आपको देखने में लगेगे तो तीखे नहीं होगी बात करूँ तो जल से संबंदित कारे में यह होते हैं जिनका ज सकते हैं परिश्रम में सफलता मिल जाती अगर नैन थोड़े से लाल हो रही आके लाल हो रही है तो यह भोट सबस्याber वहले होते हैं इसके लावा बहुत शूर वीर होते हैं अगर चोटे नायन हैं बहुत चोटे चोटे तो गरीब हो सकते हैं लेकिन चालाख हो सकते हैं इसके राव सन्याजी हो सकते हैं इस तरह से आखों की 5-6 केटेगरीज हैं पांच छे बोलनों कम से कम आठ नो केटेगरीज होती हैं जिनमें हम इनको लेते हैं एक बार फिर से बता देता हूं बड़े छोटे लाल तीखे मोटे काले भूरे सफेद और पीले तो एक कुल मिलाकर इतने तरह की आखें होती हैं जिनका हम इसको वरगी करन की कि तरह से अच्छे नइन काले होते हैं बड़े बाले बहुत इच्छे होते हैं इसके लावा जो लाल होते हैं थोले से पार आकों पर वीडियो वीडियो अच्छे लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें धन्यबाद अग्छे लिए तक नमस्कार